मनुष्ट की सबसे बड़ी दुर्बलता क्या होती है? सूची, धन, प्रेम, अहंकार मनुष्ट की सबसे बड़ी दुर्बलता होती है उसके रहस से चाहे आप कितने भी शक्तिशाली क्यों ना हो, कितने भी प्रबल क्यों ना हो, परंतु उसके रहस्य से उसके नाश की चाभी होती है इसलिए यदि प्रबल रहना है शक्तिशाली रहना है समर्थ रहना है तो अपने रहस्य को किसी को भी ना बताए ना मित्र को और ना ही शत्रू को चुकि समय पढ़ने पर कब कौन शत्रू हो जाए ऐसा कहना संभव नहीं विभीशन को रावण के अम्रित कुंड का ग्यात था इसलिए प्रभुश्री राम रावण का बद करने में सभल हो सके इसलिए उचित यही है कि आप अपने रहस्य को स्वयम तक ही सीमित रखें विजय और पराजय का निर्णय तो युद्ध के अंतिम दिन होगा हस्तिना पुर्यवराज नियम तो केवल युद्ध का मार्क दर्शन करते हैं अंत में कौन कितनी सीमा में रहता है और किसे सीमा तोड़ने का टंड मिलेगा ये तो समय ही बताएगा उचे देवासुद परंतू मैंने जो कारण गिनवाए क्या उसका उत्तर किसी के पास है अर्जुन भीम विदुष्टा इसे के पास उत्तर नहीं है उत्तर मेरे पास है तुर्योधन मैं नया जन्म लेके आओंगी भीष्म तुमसे प्रतिशोद पूर्ड करने देवी अमबा प्रतीथ होता है गानधारी नंदन युद को भी युद समझ बैठे है युद के पासे भले ही किसी एक के संकेत पे पढ़ते हो परंतु युद के पासे कभी भी पलट सकते हैं उत्तम विचार्थ रूपत नंदिनी परंतु एक बात समझ में नहीं आए आप यहां क्या कर रहे हैं यहां युद के नियम बन रहे हैं आभूशन नहीं मेरे आभूशन मेरे अस्त्र है गांधार नरेश रहा आपके प्रशनों का उत्तर कुमार दुर्योधन तो मैं आपको बता दू कि पांडव पक्ष में आपके हर योधा की काठ है तुम्हारे कवच कुंडल धारी मित्र करन का उत्तर है द्रोन शिश्य, बशुपतास्त्र धारी, कॉंतेय, अर्जुन आपकी अगली सुरक्षा पंक्ती, आचार्य द्रोन तो कदाचित आप भूल रहे हो, तो मैं आपको स्मरन करा दू कि मेरे भाई द्रिश्ट द्यूं का चन्म द्रोन का वध करने के लिए हुआ है रही बात आपके प्रियम पामाश्री की, नारायनी सेना की तो मैं आपको बता दू, स्वयम नारायन पांडवों के मार्व दर्शक है और शेश रहे आपके कुशल अनुभवी, सेदापत, गंगापुत्र भीश्म तो उन्हें मुक्त करने के लिए मैं स्वयम आप सब के सामने खड़ी हूँ माभली भीश्म को संसार, भीशन से भीशन अपनी प्रतिग्या से जानते हैं तो उन्हें ये प्रतिग्या भी निभानी होगी, कि वो मेरे सामने शस्त्र नहीं उठाएंगे तो कौरवदल स्वागत कीजिए पांडव पक्ष के सेनापती विरांगना शिखंडनी का अदभुत पांचाल गुमारे, अदभुत परंतु ये समय युद्ध की ललकार देने का नहीं है यहां हम युद्ध के नियम निर्धारित करने के लिए बैठे हुमें, इसलिए आप अपना स्थान ग्रहन करें तो अब बिना किसी विलम के युद्ध के नियम निर्धारित करने के लिए चर्चा की जाए जैसे कि कुरुकुल की रीती रही है, कि सदैव सबको समान अवसर दिया जाए इसलिए युद्ध के नियम निर्धारित करने के लिए भी हम कौरों की तरब से सभी उपस्तित महायुधाओं को नियमों का सुजाव देने का समान अवसर दिया जाएगा और हाँ, मैं ये जानता हूँ कि पांडव पक्ष मामा श्री शकूनी का मुख अधिक समय तक नहीं देख सकते इसलिए मैं अपना सुजाव आरंब में ही दे देता हूँ समस्त आर्यवरत में युद्ध चाहे जितने भी दिन चल परन्तु आरंब सुर्योदय से होता है और सुर्यास्त कोती ही युद्ध भी थम जाता है परन्तु परन्तु इस बार नियम में एक छोटासा परिवर्तन होगा सुर्यास्त के पश्चाद भी युद्ध पर विराम नहीं लगेगा तब तक जब तक अंधकार इतना सगन्ना हो जाए कि योधाओं को मशाल के प्रताश में भी कुछ दिखाई न दे परन्तु इसमर्ण रहे मामा शुरी यह इनियम सब पर परभावी होगा जब तक अंधकार में मैं देखने में आसक्षम ना हो जाए मैं प्रहार करता रहूँगा और इसमर्ण तो आपको है कि अंधकार में भी अर्जुन अपने लक्ष से कभी नहीं चुकता मेरा भी एक सुझाव है युद में घायल या लड़ने में असमर्थ या निरस्त्र हुए योधा पर विपक्षी प्रहार नहीं करेगा अधि उत्तम मित्र हमें स्विकार है अधुभूत अंग्राज आपका नय दर्शन तो सरानिय है हमें आपका ये नियम स्विकार है समान पद्ध वाले योधा समान पद्ध के योधाओं से द्वंद करेंगे रथी रथी से द्वंद करेंगे महारथी महारथी से द्वंद करेंगे अश्वरोही से अश्वरोही द्वंद करेंगे और गज्रोही से गज्रोही द्वंद करेंगे एक योधा केवल एक योधा से युद करेगा गुड बनाकर कोई भी किसी एक पर आक्रमन नहीं करेगा किसी के पीट पीचे वोई प्रहार नहीं करेगा कि दीवीपक्षी ने पहने चल किया तो कि प्रतिपक्षी को उसका उत्तर देने काधिकार है वो योद्धा की सोच पर निर्भर करता है विकोदर एक महत पुर्णनियों इस सी उध्ध में वही उध्धा एक दूसरे का सामना कर सकता है जिसके पास समान रूप से अस्त्र शस्त्र और शक्ति होके दुर्बर पर प्रहार करना निशेद होगा और इस युद्ध में गदाधारी गदायुद्ध के नियम से और धनुर्धा से महत वपुर्णनियों इस युद्ध में किसी भी प्रकार का छल, उचक या शडियंत्र नहीं होगा सुमान रहे है हमे स्विकार है युद्ध के सारे नियम निर्धारीत हो चुके हैं, परन्तु अभी भी, पांडव पक्ष से मुझे एक छोटी सी समस्या है कैसी समस्या गंधार राज? धर्मराज, ना अर्थात ये युद्ध, समान, पद, पल, शक्ती और हम, हम पुरुशों के मध्य हो रहा है तो आपके दल में एक स्त्री क्या कर रहे है? ना ना पुरुशों के युद्ध में एक स्त्री का भाग लेना युद्ध के नियंओ के विपृत है धर्मराज ये नियंद आप जैसे ध्रुध पुर्शों ने बनाये है, जो स्त्री को तुच मानते है केवल युदा तू मानते है शीव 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 यह, यह क्या कहरे हैं? यह नियम तो तो स्वयम महादेव ने बनाये है, महादेव। भाबा खो समरन है ना? जब Dévi पारवती ने अशुरों का नाश करने के लिए माता काली का रूप धारण किया था, तो स्वयम महादेव ने भी उन्हें रोकने के लिए अपने बल का प्रियोग नहीं किया, अपितु वो स्वयम माताकाले के समक्ष नतमस्तक हो गए जब स्वयम इश्वर इस नियम का पालन कर सकते हैं, तो हम तो केवल साधारण मनुष्य है कोई भी पुरुष युद्धा एक स्थ्री पराक्रमन नहीं करेगा, यहीं युद्ध के आधारभूत नियमों में से एक है और यदि ऐसे में, यानि एक स्थ्री को पांडव दल का सेनापती पत दिया जाता है, तो कवरों विचारे कवरों तो बिना युद्ध लड़े ही हार जाएंगे क्या यह यह अधर्म नहीं है, बताइए अपने सेनापती के प्राण बचाने के लिए और कोई मार्ग नहीं सूजा आप लोगों को योद्धा सिर्फ योद्धा होता है, स्त्री या पुरुष नहीं, स्मरण है, मापारवती जिन्होंने काली का रूप धारन करके कितने असूरों का वद किया था हम असूर नहीं है, हम साधारण मनुष्य है, मनुष्य, सब ये मनुष्य और सब ये मनुष्य नियमों का पालन करता है आप सेनापती पद छोड़ दे यही धर्म है, क्यों धमराज? हाँ, तो सब के समक्ष युद्ध के सभी नियम निर्धारित हो चुके हैं हाँ, परन्तु अभी भी, अभी भी किसी के मन में शंका कुशंका हो, तो यहाँ अपने विचार प्रकट कर सकते हैं नहीं का अंधार राज, इस सभा में बनाए सभी नियम और उपनियम हमें स्विकार हैं प्रणी पाथ प्रणी पाथ मान गया मान गया क्या रणनीती थी मामा श्री आपकी रणनीती को मैं मान गया मामा श्री अपकी रणनीती का उत्तर तो आज क्रिश्न के पास भी नहीं था पूरी जुद्ध की यूरच नहीं बदल दी आपने साधू साधू परंत सुनो अब ये साधूवाद देने में समय व्यर्थ ना करो दुरूत हमें केवल ये युद्ध आरम ही नहीं करना है अपितू इस युद्ध को जीतना भी है और युद्ध में विजय प्राप्द करने के लिए अनुकुल परिस्तितियां बनानी पड़ती है बहुत चतुर बन रहे थे ये पांड़ो बहुत चतुर परन्तु अब इन्हें ग्याद हो गया होगा कि इनकी हार निश्चित है हमने जो चाहा वही हुआ है तुरू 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 दिखा दीना अपनी कायरता गंगा पुत्र फिर से मौन रहकर तुमने अपने इच्छा मृत्यों के वर्दान को लंबा कर दिया फिर से अपनी दृष्टी जुका कर तुम्हें लगता है कि तुमने अंबा के प्रतिशोत को जुका दिया आज सिध्ध कर दिया तुमने कि जब अपने प्राणों का प्रश्न आएगा तो गंगा का बेटा भी अधर्म का मार्व फिल्म सकता है यह आशत माग गंगा को भी आपसे ना होगी ना मैंने नियम बनाए ना मैं कायर हूँ और ना ही अधर्म के मार्व पर मैंने तुम्हें वचन दिया था आमव देवी कि जिस समय मेरे जीवन का कोई उदेश खेश नहीं रहेगा मैं तुम्हें वो श्यक्ती प्रदान करूँगा कि तुम मेरे इस जीवन का अंद कर सको अब वो समय आ गया है तुम्हें कदाचित विश्वास नहो परन्तु मुझे आशा है गुरुप जेतर में तुम मुझे मेरे भार से मुक्ती दिल दो परदान से मुक्ती तुम्हें मेरे में शाह बन गया उस ऑन से मुक्ती तुम्हें मेरे अंगर कोई आशा एक शेष नहीं यदि शेष है तो केवल इस युद्ध का शाप आपको इतना व्यथित देखकर बड़ी शानती मिली घंगा पुत्र दाचित आपको अब अनुभव हो गया है कि कैसा प्लतीत होता है जब मनुष्य के जीवन में कोई आशा कोई उत्साना रहे स्मरन है भेश्म यही मेरे जीवन के साथ दिया आपने ओक वचन के लिए मेरा पूरा जीवन हश्म कर दिया परन्तु एक बात स्मरन रखना इतनी सरलता से मैं अपने शत्र को मुक्त नहीं होने दूँगी मेरी प्रतीक्षा करोगे तुम दम का पुद्र कि मैं कब तुम्हें मुक्त करूगी हर पल एक जन्म के समान होगा और प्रतीक्षा का आरंव होता है अब कि अधिए अधिए उन्हें नहीं छोड़ूंगा जेस उन्हें हमांसा तर्फिया है राता भीम चांद को जईए थैरो भीम यह मेरा आदेश है क्रोध केवल तुम्हें नहीं आ रहा है रक्त हम सब को बन रहा है एक और हमारे ही मामा शिरी को चल के कारण हमारे विरुद यूद करना पढ़ रहा है और तूसरी और पड़ी ही चतुरता से उन्होंने शिकंड़नी को यूद से दूर कर दिया यह समय क्रोध का नहीं कर्म का है इस समय कौरप सेना के पास क्याराक्षनी सेना है और हमारे पास केवल साथ इस समय हमें हमारी शक्ति को एकद्रित करना होगा पासुदेव क्या हम कभी भी कौरवों से न्याय की आशा नहीं रख सकते गांधार राज और दुर्योधन से तो हम न्याय की आशा नहीं रख सकते परंतु अंग राज कर्ण से दानवीर कर्ण से आशा अवश्य की जा सकती है कि वो युद्ध में न्याय का पालन करेंगे अपने वचंदान का मान रखेंगे हम सब ने देखा कि अंग राजने कौरवों के पक्ष में होते हुए युद्ध के लिए कैसे न्याय संगतनियम बनाए परन्त वासुदेव वो तुर्योधन के विरुत कभी नहीं चाहेगा और उस तुर्योधन से मुझे न्याय की कोई आशा नहीं काईरों के भाति हमारी सेन्य शक्ति को छिन बिन्दिक करने लगा है जेश बहुत हो गई सभा बहुत बन का नियमा बस अब समय आ गया है उस तुर्योधन को उचित उत्तर देने का तैरो भीम युद का समय अभी नहीं हुआ आनुच जेश्ट मैं तो किवल आपकी आग्या का पालन करने चाह रहा हूँ आपने तो कहा था ना कि यह समय अपनी शक्तिय कत्रित करने का है तो बस मैं वही करने चाह रहा हूँ मैं अपने पुरे परिवार को इस महायुद में सम्मलित करने चाह रहा हूँ मैं अपने पुत्र बहां का इखटोत कच और उसके साथ ही राक्षसों भी रोको अपनी सेना में सम्मलित करने चाह रहा हूँ तुम उचित कह रहे हूँ अच्छ तुम्हें शीग्रती शीग्रिया से प्रस्तान करना चाहिए अपने शीग्रेन शीग्रेश प्रस्तान करने शीग्रेश याल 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 लोग दो जो गुर पना जो भिजय लिए खे घज जाए पडाय को उस पिलो गारे मैं भी तान कराओ कर दो कर दो कि अपरनी पाद वासुदेव कि अपने पुत्र कुले में जा रहा है आशीश दीजिये माता, आप अचानक बाहर के वाफ़ और आप इतने विचलित के हैं मैं विचलित नहीं हूँ पार्थ बस तनिक आशान्त हूँ अशान्त, मैं समझा नहीं माता हूँ युद्ध होता ही ऐसा है पार्थ, जो मन को अशान्त करते समय एक बहती धारा के समान होता है पार्थ धारा का स्वर हमारे मन को आनंदित करता है परन्तु ये आवश्यक नहीं कि उस धारा का स्वर सदैव हमारे मन को आनंदित ही करे उसे विचलित ना करे ये विचलित क्यों माता है अन्त, सागर में जब तरंग उठती है तो वो उत्साह से भरी होती है पार्थ और जब वही तरंग गिरकर अपना अस्तिक प्रुक हो बैठती है तब मन विचलित हो जाता है कि कदाचित वो तरंग और उचा जा सकती थी कदाचित उसका प्रारब्ध कुछ और हो सकता था प्रंटु तरंग का प्रारब्ध यह उठना और गिरजाना है माता है तो फिर इसमें आशांत और विचलित होने की क्या बात है तुमने सही कहा पार्थ मुझे विचलित नहीं होना चाहिए परंतु तुम बताओ कि तुम्हारा मन इतना आशांत क्यों है इतना विचलित क्यों है ऐसा कौन सा भाव है जो तुमें कश्ट दे रहा है बोलो पार्थ, दानवेशा अवश्य की जा सकती है कि वो युद्ध में नियमों का पाला नवश्य करेंगे. वाह, कितना अद्भुद्ध धनुधर है. वासुदेवाप, पढ़ी पात, कि मेरा सौभाग्य है कि मैं आपसे टकराया? सौभाग्य और दुर्भाग्य के लिए धन्यवाद और तानों का पात्र समय होता है अंगराज. मनुष्य नहीं, उचित परिस्थिती में, उचित समय पर, उचित मनुष्य से मिल जाना सौभाग्य होता है. और अनुचित परिस्थिती में, उचित मनुष्य से मिलना, दुर्भाग्य होता है कर्ण। आपका टकराना तो उचित ही होता है वासुदेव, इसलिए ये स्वभाग्य होता है। आग्या दीजे, प्रणीपात। इसके शब्दों की भाती, इसके बान भी कितने अमोक है ना। शब्दों का तो ग्यात नहीं, परन्तु लक्ष भेद करने के लिए मेरे बान, कर्ण से अधिक शक्ती चाली और तेव रहमा था। और ये बात आप भली भाती चांदते हैं। आज किसी के शब्दों में धार दिखाए दे रही है पार। अब बता भी दो अपने सखाकों। ऐसी कौन सी बात है, जो प्रतीपल तुम्हें और अधिक अशान किये जा रही है पार। आप तो ऐसे कह रहे हैं माला, जैसे कि आप तो कुछ जानती ही नहीं। कैसे जानूंगा, मैं कोई अंतर्यामी थोड़ी ना हूँ। जो संसार में कोई नहीं देख सकता, उसे आप देख लेते हैं। जो सब के समक्ष है, उसे अंजान होने का भी ने करते हैं। आप भली भांती चानते हैं इस बात तो को मैं इतना वियक्र क्यू हूं। क्यों आपके विचारों पर, आपके समय पर उसका अधिकार है। क्यों मादब, क्यों। प्रशंसा उसकी की जाती है पाक, जो प्रशंसा के योग्य होता है। महत वो उसे दिया जाता है, जो महान होता है। और समय उसे दिया जाता है। जो स्वयम समय को परिवर्तित करने की शक्ती रखता हो। और मैं क्या। कर्ण की कुशलता और लगन को देखकर, उस पर कोई भी मुहित हो सकता है। ऐसा कोई नहीं, जो कर्ण की कुशलता को अंदेखा कर सके। केवल उनके, जो उसके प्रती इर्शा रखते हैं। बस। बस मातव। रूँ जय कवल तल र Oh रूपजए दो और है, हर लु कर सकता है। हुँआहिए रूँए हुँए हुँए हुए हुआ decentral हुआ रुआ अंदेया हुआर हुआ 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 वाने वान, कौन है, जो मेरा पीछा कर रहा है, कि इस ताह से तो सामने हाँ, आपको लगता है कि मुझे कर्ण से इर्शा, क्यों होगी माथा, मैं भी मानता हूँ, कि वो एक महान धनुर्धारी है, और इस बात का मैं सम्मान भी करता हूँ, इसलिए उसके साथ अपना अधूरा द्वन्त पूर्ण करना जाए, पर तुमाथा, अब कैसे भूल सकते हैं, व वर्चुन ही था, जिसने कर्ण के रहते हुए पांचाली के सेंवर को विजित किया थे, विस्विकार कर्दू, कि कर्ण एक महान योद्धा है, धनुर्धारी है, और दू मुझे आज तक उसने कोई अधिकुत बात नहीं दिखी, और उन्तू आज एक वचित्रबात का भान वश्य हुआ है, कि आपके हर्दे में अर्जिन से अधिक कर्ण बस्ता है, पार्थ, विराट युद्धगाह में, तुमने नहीं, सूर्यास्त ने उसे पराख किया था, पांचाली के स्वेमवर, एक सूथ के प्रति, शत्रियों के दिरगाह ने जीता, और रही बात मेरे मन में सम्मान की, तुपार्थ, मेरे मन में, मेरे खिदय में, जितना सम्मान तुम्हारा है, उतना ही सम्मान, अंगराज कर्ण का है, पार्थ, जल्धारा की शक्ति का अनुमान, उसकी सता को देखकर नहीं लगाया जा सकता, पार्थ, जल्धारा की शक्ति, उसके भीतर छिपे उधल तरंगों में होता है, पार्थ, जिसका अनुमान, समय आने पर सबको हो जाता है, सत्य सदय वो नहीं होता पार्थ, जो सब को दिखाई देता है, सत्य वो भी होता है, जो हमारी द्रिष्टी देख नहीं सकते, और बहुत शीक्र, तुम्हें उसका अनुमान भी हो जाएगा, आड़ में उसका अनुमान, समय अनुमान, समय वो जान भी हो जाता है, नहीं पर देख लाएगा, फर देखाई रसप्सक्षणने आने बाता है, हुआ हाँ पाँ हुआ हैं अधा है हम धान तुम चाह तुम्हान अहां पराश है जानते हो, मैं कौन हूँ, तो मिना नाम क्या है? बता दीजे ना भद्र, आपका रूप देखकर तो भाय लगता नहीं, कदाचित आपका नाम इतना भैंकर हो, जिसे सुनकर मेरी हसी चली जाए तुम जानते हो, मैं कौन हूँ? यदि मैंने अपना परिशे दे दिया तुम शुवास भी नहीं ले पागे और यदि मैंने आपके कर्मों का दंड दे दिया, तो आप अपना नाम भी भूल जाएंगे भत्र जिस भांती आप पौधों और वनस्पती को अपने पाँ उतले कुचलते चले जा रहे हैं स्पश्ट है कि निसर्क के प्रती आपको कोई सम्मान नहीं है वन से ऐसा वैवार केवल दो ही जन्तु कर सकते हैं एक जो मूर्ख हो और दूसरा कोई वानर हो इसलिए सोच रहा हूँ कि आप कोई मूर्ख है या फिर कोई वानर मूर्ख तुम्हें तुम्हारी मृत्यू या खीच दाई बड़ा चतुर बनता है तुझे अभी मैं सिखाता हूँ कि बड़ों के साथ कैसे द्रवार करना चाहिए कुछ भी सीखने के लिए मैं सदा प्रस्तुत हूँ भद्र आगे बढ़िये आगे प्रस्तुत है तुम्हें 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 तुम् ऐह जो जो उब हो जो च्वित कर दो दो ही जो भी जो आउ हे भी जो दो आउ वार जो आउ हे जो आउ हाँ हाँ! हाँ! तुम साधर्ण मौनुषों नहीं हो चकते हैं. कौन हो, कौन हो तुम कहा था ना, अपना परिचय देना भूल जाओगे अब सुनो मेरा परिचय मैं हूँ बरबरीक, घटोत अच्पुत्र बरबरीक वालक, अपना परिचय देने से पुरू है मेरा नाम तो जान लेते हैं शमा चाहता हूँ मातव करन तो एक बाद जानना चाहता हूँ ऐसा क्या है उस कर्ण में जो वो कर सकता है और वही सब उससे अधिक उशलता से मैं कर सकता हूँ अवश्य पाद अवश्य तुम कर सकते हूँ परं तु कर सक्ने में और कर लेने में बड़ा अंतर होता है पार्ण अर्थाद शब्द और अर्थ के भेर में मत पड़ो पाथ उससे कोई लाब नहीं होता नहीं मादव लाब है बहुत गुणगान सुन लिया करन का आज तक मैंने आपकी हर बात आख मूद कर मानी और तु आज मुझे साक्षा चाहे है प्रमान चाहे है कि कर्ण श्रेष्ट क्यों है तुम्हें पूर्ण विश्वास है पाथ कि तुम प्रमान पाना चाहते हो हाँ मादव ठीक है अर्जय मैं तुम्हें सिद्ध करके दिखाता हूँ कदाचित उसके पस्चात तुम्हें विश्वास हो जागा यदि फिर भी विश्वास ना हुआ तो मैं वचन देता हूँ पाथ कर्ण की प्रशंसा तो दू तुम्हारे समक्ष उसका नाम तक नहीं लोगा यद लोगा मॉचे प्रशंसा दू आँ प्रशंसा यद्याओ प्रशंसा करे लोगा झाल